हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का मेरे योट्यूब चैनल पे तो फ्रेंड्स कैसे हो आप सभी आप सभी अच्छे होंगे मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ तो आज हम बैड़ शीट बनाना सीखेंगे पैच वर्क करेंगे ब्लॉक्स बनाकर बहुत ही प्यारी सी बैड़ बैड़ शीट बनाना सीखेंगे तो इजी तरीका है और आगे वीडियो में आपको दो एक ट्रिक बताने वाली हूँ अगर आपके पास पतला कपड़ा है मेरी तरह जैसे मेरे पास ही पतले कपड़े हैं तो उनको ठीकनेस हम कैसे दे सकते हैं वो भी आगे वीडियो में बना सकते हैं तो देखिए 10 भाई 10 के दो कलर आज मैंने लिए है था पास दो पीस पड़े हुए थे उनका यूज करने वाली हूँ जैसे यह देखिए धे धोनों पीस हमने नहीं कठा करके एक रखने हैं धोनों पीस की जो अंदर वाली साइड है और बाहर को हमने लटी और बार वाली साइड को जो है उल्टी साइड है तो यह 10 वाई 10 के दो पीस में रखे हैं दो कलर के अब एक पैर का गैप छोड़ते हुआ मार्जन देते हुए है आपने चारो साइड से इनको स्टिच कर लेना है यह देखिए इतना इतना सा बराबर करके चारो साइड से बराबर सा गैप छोड़ते हुए आपने चारो साइड से इनको स्टिच कर लेना है तो फ्रेंट्स यह बहुत ही असान तरीका है डिजाइनिंग करने का ब्लॉक्स बनाने का तो इस तरह आप कुल्ट बना सकते हो जैसे आपके पास कोई Piece पड़े होते हैं कोई जैसे Gift में मिला होते हैं तो बने यहादी में जैसे मिलते हैं, अब देखिए इस तरह से yogurt क्रॉस बना लेना है भेट किनारे कोने के साथ कोने को मिलाते हुए अब एक पीस को पकड़ेंगे बीच में से और यहां पे हलका सा पहले कट लगाएंगे यह देखिए अब जो हमने निशान लगाया था उसके उपर उपर हमने बिलकुल इसको कट कर लेना है अब देखिए मेरी जो यह कैंची है बड़ी बाली वो आगे से थोड़ा सा इसकी न इस तरह से तो इस तरीके से आपने कट कर लेना है और सारे पीस जो है मैं पहले इस तरीके से ही रेडी कर लेती हूं कॉर्णर से हलका हलका हमने यह देखिए कपड़े को यहां से कट कर लेना है चारों साइट से तो देखिए एक पीस मैंने रेडी कर लिया है तो इस तरीके से सारे पीस में रेडी करके फिर आपको दिखाती हूं एक में मैंने ब्लू कपड़ा लगाया है बीच में और दूसरे में दूसरा जो यह प्रिंट वाला है उसको लगाया है तो यह सारे पीस मैंने रेडी कर लिया है अब इनको में प्रेस कर लेती हूं प्रेस के साथ दूसरा प्रिंट वाला पीस है उसको जोडेंगे तो इसी तरह से हम सारे पीसिस को जोडते जाएंगे और देखना जब यह पूरा जूट जाएगा पूरा अटैच कर लूँगी तो आप देखिएगा पहुत ही प्यारा इसका डिजाइन बनेगा और बनाने में भी यह काफी असान है यह देखो二 स्ट वीना जोड़ लिए हैं अब इसी तरह से आगे जो है अगला पीस जोड लूँगी बस इसी तरह से हमने जितने चोड़ाय चाहिए न उतने पीस हमने जोड़ लेने है जितने भी आपके अगर W beta की बना रहे हो यह single bed की बना रहे हो तो उसीः जोड़े हैं दो पीस मैं और रेडी कर लेती हूँ फ्रेंट्स मैं छोड़े साइस की बनाऊंगी लेकिन बड़े साइस की भी आप इसी तरीके से बना सकते हैं आगे वीडियो में आपको दिखाऊंगी अभी ये कपड़ा बहुत ज्यादा पतला है तो इसमें इदर उदर को जा रहा है लचक सी बहुत ज्यादा बनी हुई है जब इसको हम जोड़ेंगे तो इसकी जो लचक सी है इसको खतम करने के लिए थोड़ा कपड़े को स्टिफ करने के लिए आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगे क्योंकि कपड़ा काफी पतला पतला सा है तो अगर आपके पास भी कोई पतले कपड़े हैं जैसे जोरजट हो गया या और भी काफी सारे पतले कपड़े होते हैं तो उनको थोड़ा सा स्टिफ बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए वो आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगी अगर उस तरीके से आप बनाओगी तो आपका जो भी प्रोजेक्ट है बिलकुल भी टेड़ा मेड़ा नहीं होगा एकदम से सीधा रहेगा तो दो पीस पहले में जोड लेती हूँ तो मैंने आपको बनाना बताया है सिर्फ मैं बड़े साइज की बैडशीट नहीं बना रहे हूँ लेकिन इसी तरीके से ही आपको बनानी है बड़े साइज की बैडशीट जो आप बैडशीट या कुल्ट बना रहे हो नो तो इसी तरीके से बनाने है आप बहुत सारे पीस जितने चाहिए उतनी सारी पटियां रेडी कर लिए कर लीजिए और उनको सभी को जोड लीजिए तो देखो इस तरीके से आएगा डिजाइन ये बीच में अभी न मैं इसको प्रेस कर लेती हूँ प्रेस के साथ अच्छे से बिचा लेती हूँ तो देखे इस तरीके से आएगा आप देख सकते हैं डिजाइन जो है काफी अच्छा लग रहा है देखने में तो इसमें ना पहले मैं ये ब्लू बाला कपड़ा लगाने लगी थी तो फिर बाद में ना मुझे ये ब्लू बाला जो था थोड़ा सा कम थ तो मैंने इसको छोड़ दिया बाद में मैंने दूसरा कपड़ा लगाया तो देखो इसको थोड़ा सा स्टिफ करने के लिए पहले में वह कपड़ा लगाने लगी थी लेकिन वह उसमें ना कपड़े में बहुत ज्यादा लचक थी तो वह टेड़ा मेरा जा रहा था तो दे अच्छी इसकी थिकनेस आ गई तो अब यह तेरा मिला बिल्कुल नहीं जाएगा तो प्रेस के साथ इस तरह से पेस्टिंग पेपर चिपका सकते हैं पेस्टिंग पेपर जो होता है 20 या 25 मिल जाता है 25 से 30 मिल जाएगा तो दो तरह के होते हैं एक थोड़ा सा मोटा होता है प इसके बीच में चुप गई और यह हमारा अच्छा प्यारा सा हाड सा पीस जो है बनके रेडी हो गया तो इस तरीके से अगर आपके पास भी पतला कपड़ा है तो आप उसको थोड़ा सा स्टिफ करने के लिए पेस्टिंग पेपर जो है इस तरह से चिपका सकते हैं इस तर इसमें ना मैं कोई फॉफ बगएरा आज नहीं डाल रहें हूं ना ही कोई फॉफ डालोगी ना ही प्लास्टिक का बैग डालने वाली हूं इसमें तो इसमें देखिए नीचे मैंने बिल्कुल सिम्प अपड़ा रख buckle है सेम तरह से कपड़ा करें इसको और इस तारह से हमने पटियां चारो साइट से फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे इसमें हम कोई कुल्टिंग वगेरा बीच में नहीं करेंगे अगर आप कुल्टिंग करना चाते हैं तो बीच में फॉर्म डाल सकते हैं अभी देखिए सारे मैंने पिन लगा ली है अच्छे से पिन लगा के दोनों कपड़ों को अच्छे से सेट कर लिया है तो अब मिशीन पे लेके चलते हैं बस यह जो हमने एक्स्टर कपड़ा रखा है इसको ही हमने चारो साइट से स्टिच करना है और बन गई हमारी बहुत ही प्यारी सी बैट शीट बैट शीट जो है सेम तरीके से ह हमने फोल्ड करते जाना है बिल्कुल बराबर करके और चारो साइट से सिलाए लगानी है तो यह कॉटन फैबरिक है जो मने आज योज किया है तो कॉटन की बैट शीट आप इस तरीके से बना सकते हैं अगर सर्दियों के लिए बना रहे हैं तो आप वेलवेट की या और भी बहुत सारे कपड़े होते हैं उनकी आप बना सकते हैं और अगर गर्मियों के लिए बन कर सकते हैं ये देखो एक साइड से पटि में लगा ली अब दूसरी साइड से इस तरीके से हमने इसको फोल्ड करना है और चारा साइड से स्फोल्ड करते हुए हमने पट्ट को फोल्ड करते हुए सिलाय लगानी है हमें कोई एक्स्ट्रा पट्टी इसमें नहीं लगानी पड़ी तो अगर आपके पास थोड़ा फालतू कपड़ा है तो इस तरीके से आप रख सकते हैं जैसे मैंने इसको रखा है थोड़ा-थोड़ा चार चार इन चारो साइड से बढ लेकिन आज मैंने यह दो कलर का यूज किया है यह भी मुझे काफी अच्छे लगे देखने में बिल्कुल यूनीक सा और अलग सा हमारा यह प्रोजेक्ट जो है बना है तो देखिए चारो साइड पर पट्टी तीनो साइड पर मैंने लगा ली है आप लास्ट वाली फिर से इस तरीके से फोल्ड करते हुए और देखिए बीच में हमें ना कोई भी इसमें सिलाई बगेरा नहीं लगानी पड़ी क्योंकि इसमें जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको तो अगर आप बड़े साइज की बैड शीट बनाओगे डबल बैड की तो आपको पेस्टिंग प पर का खर्चा आएगा तो 20 रुपे मीटर अगर आपको मिल गया तो 4 मीटर आपका 80 रुपे का आगया अगर पेस्टिंग पेपर नहीं लगाना चाहते पतला कपड़ा नहीं है अहां पतला कपड़ा होगा फिर ही आपको पेस्टिंग पेपर लगाने की जरूरत पड़ेग तब ही मुझे इस पे पेस्टिंग पेपर लगाने की जरूरत पड़ी तो मैंने आपको इसलिए बता दिया कि कई बार आप भी कोई पतला कपड़ा स्टिच कर रहे हो कोई DIY बना रहे हो, कोई कुशन कवर या बेड़ शीट बना रहे हो तो पतला कपड़ा अगर आपके पास है तो आप पेस्टिंग पेपर उसके नीचे पेस्ट कर सकते हैं प्रेस के साथ तो देखिए ये बेड़ शीट जो है हम दोनों साइट से यूज़ कर सकते हैं दोनों साइट पे हमने प्यारा सा फैब्रिक यूज़ किया है तो देखे एक साइड से बिल्कुल प्लेन आ जाएगी, प्रिंट वली, यहां कोई डिजाइन नहीं आएगा, तो इस साइड से उस करेंगे तो यह हमारा डिजाइन आ जाएगा, तो देखे यह जो आज की हमने बैट शीट बनाई है, इसको हम दोनों साइड से उस कर सकते हैं, तो दोनों साइड से हम इसको यूज कर सकते हैं, तो देखे मैंने तो दो लाइन बना के इतना सा यह प्रोजेक्ट आपको बनाना बताया है, आप बड़े साइज की बस पटिया मनाते जाएए और आगे आगे जोडते जाएए, तो फ्रेट साज का वीडियो कैसा लगा, मु तो आप देख सकते हैं, किस तरह से आया है ये डिजाइन, ये देखो, और बेक साइड से भी आप देख सकते हैं, काफी अच्छा है, बहुत प्यारा सा प्रेंट लगा मुगे, तो आप को कैसा लगा, आप लगा मुझे अपन की जरूर बताना मुझे कमेंट करके, जिछती हूँ नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए बाइ-बाइ, टेक क्यार, एंद थेंक यू.